हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 20 अगस्त 2020 के the Hindu newspaper को हम लोग एनालिसिस करेंगे। आज newspaper डिले हो गया क्योंकि साइट पे जो है ये अवेलेबल नहीं हुआ था, तो थोड़ा सा newspaper डिले हो रहा है, तो सॉरी फॉर that. Start करते हैं from the first important news. Government जो है वो सेट करने जा रही है नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी एनआरए करके, राइट। ये बेसिकली क्या करेगी, कैबिनेट ने इसकी परमिशन दी कि एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा गवर्नमेंट जॉब्स के लिए। अब इसमें कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के अंदर क्या-क्या चीज़ें कंडक्ट करवाई जाएगी उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करी गई है कि नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी जो होगी वो कंडक्ट करेगी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट सीईटी करके for recruitment to government job. इसके अंदर जो है वो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आएगा, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन आएगा और institute of banking personnel selection, यानी ssc, बैंकिंग और रेलवे, इन तीनों के जो एग्ज़ाम होंगे अब इकट्ठा होंगे, एक एग्ज़ाम उनका कंडक्ट करवाया जाएगा। इसके साथ साथ इसमें तीन तरह की कैटेगरीज होगी, जैसे टेंथ वाले या ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन, इन अलग-अलग क्वालिफिकेशन के लिए अलग-अलग एग्जाम्स होंगे। For the non technical post, यहाँ पर वर्ड यूज़ किया गया non technical post for the of the three agencies, इनका एक कॉमन एग्जाम्स कंडक्ट करवा दिया जाएगा। इसके पीछे कई सारे लॉजिक है जिसको हम लोग समझेंगे। सबसे पहले ये, ये एग्ज़ाम जो होगा वो ऑनलाइन होगा और साल में दो बार होगा। इसके अंदर ट्वेल्व लैंग्वेज चूज की गई है कि बारह लैंग्वेजेस के अंदर आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये स्कोर जो होगा इसके अंदर आप जो भी स्कोर हासिल करेंगे इस, इसके अंदर वो तीन साल के लिए वैलिड होगा। और student जो है मल्टीपल टाइम्स एग्ज़ाम को जो है वो दे सकते हैं, जिसमें वो सबसे ज़्यादा स्कोर करेंगे वो कंसिडर कर सकते हैं जब वैकेंसी जो है रिलीज़ की जाएगी। डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल ट्रेनिंग के अनुसार लगभग एक पॉइंट पच्चीस लाख वैकेंसी जो इनके थ्रू बी और सी ग्रुप्स की जो है वो भरी जाती है नॉन गजेटेड ऑफिसर्स की, और अप्रॉक्सीमेटली ढाई से तीन करोड़ बच्चे जो हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। तो इसमें कई सारी चीज़ें हैं, लाइक इस तरह की चीज़ें क्यों की गई है आप देखेंगे, हम लोग कंटिन्यू फॉर्म अप्लाई करते हैं तो एक तो ये इकोनॉमिक स्ट्रेस भी है कि बहुत सारा पैसा बच्चों का भी लगता है कि बार बार फॉर्म भरने से। दूसरा इंपॉर्टेंट क्या है कि लिमिटेड वैकेंसीज होने की वजह से जो है वो टेस्ट में है ना बहुत ज़्यादा कंपटीशन हाई हो रहा है, यहाँ पर भी होगा, लेकिन एग्ज़ाम अगर एक या दो बार हो तो इससे एक तो पूरा एडमिनिस्ट्रेशन करना, उसको कंट्रोल करना थोड़ा इजी हो जाएगा। और इसके अलावा बच्चों के लिए भी इसमें इंपॉर्टेंस है कि उनको बार बार अपनी फ़ी पे नहीं करनी पड़ेगी। एक एग्ज़ाम होगा, रिजल्ट आएगा, उसके बेसिस पर आप अप्लाई करेंगे जॉब के लिए, ठीक है। अगर पास है तो पास है, नहीं है तो नहीं है, राइट। इसके बाद बात की गई है हार्ले डेविडसन जो बहुत इंपॉर्टेंट एक लग्जरी बाइक के अंदर काउंट की जाती है, वो अपनी जो यूनिट्स है वो इंडिया से एग्जिट कर सकती है। इसके पीछे रीज़न ये है कि सेल्स या जो उनकी जो बिक्री है वो बहुत ही कम हो गई है।
और इसके पीछे भी दो तीन रीजन्स हैं। पहला, जो हार्ले डेविडसन्स की अगर आप बाइक देखेंगे बहुत कॉस्टली है, यानी इसमें आप ये लग्जरी बाइक है तो केवल पर्टिकुलर एरिया या पर्टिकुलर लोग ही इसको ख़रीद पाते हैं। इसके बाद इस पर लग्जरी टैक्स लगता है जीएसटी का 28% के आसपास, प्लस टैक्स ऑन टैक्सेस भी इस पे इम्पोज किया जाता है। तो ये एक इशू रहा है यूएस और इंडिया के रिलेशनशिप के बारे में कि दोनों कंट्रियों ने इतने सारे टैक्सेस की वजह से इसकी कॉस्ट इंक्रीज हो जाती है, तो ख़रीदने वाले ऑटोमेटिकली कम हो जाएंगे और ख़रीदने वाले कम होंगे तो भाई इनको बेनिफिट क्या होगा। तो इस ये यूएस और इंडिया के रिलेशनशिप को भी इम्पेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ के जो कंपनी के ओनर्स हैं या जो एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं इंडिया के अंदर, वो ये बोल रहे हैं कि हमारी यूनिट्स नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और एशिया पैसिफिक के कई सारे पार्ट्स में जहाँ पर ग्रोथ हो रही है हमें, हम लोग वहाँ इन्वेस्ट ज़्यादा करेंगे। तो ये मे बी पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है। ये इंडिया और यूएस के रिलेशनशिप का भी एक पार्ट है। दूसरा, इन्वेस्टमेंट कोई भी हो वो अगर इंडिया से जाएगा तो थोड़ा सा नेट सेटबैक हो सकता है, तो इसके अंदर टैक्स रिड्यूस करके जो है वो चीज़ें थोड़ी सी रिसोल्व की जा सकती थी। थर्ड इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, थोड़ी सी कंट्रोवर्शियल न्यूज़ ये हो सकती है। तो रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया है, तीन एयरपोर्ट्स को लीज पर दे दिया है प्राइवेट कंपनीज़ को, जिसमें जयपुर, गुवाहाटी, तिरुवनंतपुरम है। वो इसके अंदर 50 इयर्स के एक उन्होंने एग्रीमेंट किया थ्रू पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। इसमें बताया गया कि एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है वो प्राइवेट ऑपरेटर को परमानेंटली नहीं दे रही हैं, लेकिन 50 साल के लिए दे रहे हैं। 50 साल बहुत लंबा एक पीरियड है, इसके बाद पता नहीं क्या होगा। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया को इसके लिए 1070 करोड़ रुपया मिलेगा और ये यूज़ करेंगे अब नए एयरपोर्ट्स को डेवलप करने के लिए, ठीक है, और स्मॉलर सिटीज़ के अंदर एयरपोर्ट डेवलपमेंट करने के लिए। इससे पहले अडानी ग्रुप जो है, ये ग्रुप है काफ़ी कंट्रोवर्शियल रहता है, ठीक है, उस उसके बाद इनको दिया गया और ये हाईएस्ट बिडर रहा, क्योंकि जिसको ज़्यादा बोली लगाएगा, जो भी उसमें ज़्यादा उस पार्टिसिपेट करेगा उसको ही वो जो है वो प्रोवाइड किया गया। इससे पहले तीन एयरपोर्ट और जो है वो पब्लिक प्राइवेट प्राइवेट पार्टनरशिप के अंडर दिए गए थे, लखनऊ, अहमदाबाद और बेंगलुरु, राइट। तो उन लेकिन उनमें कुछ कुछ इश्यूज़ में लीगल इश्यूज केसेज हैं, तो हो सकता है इस इन केसेज में भी लीगल इश्यूज हमें देखने को मिले। तो ये सही है गलत है इसके बारे में प्रॉपर एनालिसिस के बिना कुछ भी कह पाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन ये गवर्नमेंट का जो डिसीजन है उसके बारे में हम सिर्फ डिस्कस कर रहे हैं। अगर इसके बारे में कल परसों को एडिटोरियल आएगा तो इसमें डिटेल से हम चीज़ों को समझेंगे। इसके बाद पेज नंबर टेन पे दो तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर दिया गया कि लॉकडाउन की वजह से लगभग 9.2 लाख वुमेन जो हैं वो जो अबॉर्शन सर्विसेज हैं उनसे वो एक तरीके से वंचित रह गई है, उनको जो प्रॉपरली फैसिलिटीज़ नहीं मिली है और डोमेस्टिक अब्यूज़ की बारे में भी वो फेस कर रही हैं। कई सारी चीज़ें हैं जिसको हमें समझना है। हालांकि जो रिपोर्ट पब्लिश की गई है ये ऑर्गेनाइजेशंस कितना वैलिड है या हम इसको अपने एग्जाम में कितना यूज़ कर सकते हैं, ये एक कंसर्न हो सकता है, ये एक इशू हो सकता है। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल लॉकडाउन की वजह से हुआ क्या है कि जो मेडिकल सप्लाईज होती है, खासकर जो आ, जो वुमेंस को रिक्वायरमेंट होती है वो प्रॉपरली नहीं हुई और कई सारी ऐसी चीज़ें हमें देखने को मिला, जैसे अनसेफ जो है प्रेगनेंसी हुई, उसकी वजह से अनसेफ अबॉर्शंस के केसेस देखने को मिले। इन सब के बीच में डोमेस्टिक वायलेंस की जो केसेज है वो कंटिन्यू इंक्रीज हुए लॉकडाउन के दौरान और इसमें अलग अलग डाटा अलग अलग नंबर हो सकता है, बट इसका जो है नेगेटिव असर पड़ा, मैटरनल डेथ हुई, कई सारे जो है वो यहाँ पर केसेस देखने को मिले। हालांकि ये नंबर एग्जैक्ट कहाँ से उठाया गया है, क्या इसका सर्वे का बेस है, इसके बारे में कोई एग्जैक्ट नंबर नहीं पता। तो जो भी इस तरह के सर्वेज होंगे लाइक डोमेस्टिक वायलेंस है तो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो, इस तरह के डाटा को हमें यूज़ करना चाहिए, बिकॉज गवर्नमेंट डाटा के थ्रू अगर आप गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ करते हैं तो वो मोर रिलायबल होता है। किसी भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू या प्राइवेट रिपोर्ट्स के थ्रू हम क्रिटिसाइज़ करते हैं या उसको अवेयर करते हैं गवर्नमेंट को कि वो सारी चीज़ें थोड़ी सी एक्सेप्टेबल कम होती है as compare to government data, right. तो एक स्टडी की गई, एक जनरल न्यूज़ में ये इंपॉर्टेंट है कि एक रिपोर्ट का आप नाम न लिख के ऐसे लिख सकते हैं कि रिपोर्ट में इस तरह की चीज़ें कही गई है कि केसेस जो है वो इंक्रीज हुए हैं डोमेस्टिक वायलेंस के और आ, एक तरीके से अनवांटेड प्रेगनेंसीज बढ़ी है, इसके अलावा मैटरनल डेथ बढ़ी है, या फिर जो है डोमेस्टिक वायलेंस के साथ साथ अबॉर्शंस जो होना चाहिए वो अनसेफ अबॉर्शंस की तरफ जो है वो इंक्रीज हुआ है, राइट। इसके बाद एनसीईआरटी की एक रिपोर्ट आई है, national council of education and research and training के नाम से जो इसका नाम होता है। 80% Student जो अभी भी डिपेंडेबल है किस चीज़ पे, मोबाइल्स फॉर लर्निंग। इसमें कई सारी रिपोर्ट्स दी गई है। अब हम देखते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर लॉकडाउन है और बच्चे स्कूल में नहीं जा रहे हैं, और लॉकडाउन होने की वजह से जो एजुकेशन है वो लगभग लगभग ऑनलाइन शिफ्ट हो रही है। तो उसके अंदर बच्चे जो मोस्ट ऑफ द बच्चे वो मोबाइल्स फ़ोन का यूज़ करते हैं एज़ कंपेयर टू लैपटॉप्स और अदर जो डिजिटल एक्सेस हो सकते हैं लाइक पीसी हो सकता है, राइट। तो इसके बाद इन्होंने कई सारे बच्चों का सर्वे किया और कई सारे बच्चों में जो इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन है वो उसके इश्यूज़ है। यही इन भारत के अंदर ऑनलाइन एजुकेशन में कई सारे कंसर्न हैं। पहली बात तो डिजिटल गैजेट्स हैं लाइक मोबाइल्स हैं, स्मार्टफोन हैं, ये हर किसी के पास अवेलेबल नहीं है। दूसरा इकोनॉमिक स्टेटस हमारा इतना अच्छा नहीं है कि हम उसमें डेटा जो है वो यूज़ कर सके या डेटा जो उसमें मतलब रिचार्ज करवा सके कंटिन्यू। थर्ड इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रिसिटी भी की सप्लाई या तो न के बराबर या नहीं है। फोर्थ क्या है, हम कई सारे हिस्सों में लाइक बिहार है, असम है, केरला है, बड़ी संख्या में लोगों को फ्लड में स्ट्रगल करते हुए देख रहे हैं। तो जब हम अपनी सर्वाइवल के लिए, लाइवलीहुड के लिए स्ट्रगल करेंगे तब कैसे हम अपनी एजुकेशन को कंटिन्यू कर पाएंगे, ये सारे कंसर्न है। और यूनिसेफ की रिपोर्ट भी ये बताती है कि बहुत सारे बच्चे जो है उनकी स्कूलिंग, उनकी एजुकेशन छूट सकती है इस पेंडेमिक या कोविड नाइन्टीन की वजह से, ठीक है।
इसके बाद उन्होंने इस रिपोर्ट में कई सारी चीज़ें बताई गई कि अलग अलग मोड जो यूज़ करते हैं। केवल चार स्टेट ऐसे हैं जो कंप्लीट मैपिंग करी कि उनके बच्चे क्या मोड जो यूज़ करते हैं फॉर लर्निंग। स्मार्टफोन है, बेसिक मोबाइल रेडियो है, टीवी है, कम्युनिटी कंप्यूटर है, या student learning enhancement guidelines released by the education ministry on Wednesday, ठीक है। इनके अकॉर्डिंग ये जो मोड होते हैं बेसिकली ऑनलाइन ऑनलाइन एजुकेशन का, उनमें से वो यूज़ करते हैं। तो एक रिपोर्ट्स टाइप में है। अब ये रिपोर्ट्स हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं कहाँ नहीं, ये एक कंसर्न हो सकता है। Just to understand the concept, आप इसमें एजुकेशन में जो टॉपिक का यूनिट है उसमें कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो उसमें आप इंडिकेट इसको कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ left hand side India and Bangladesh के रिलेशनशिप के बारे में कुछ कुछ चीज़ें बताई गई जिनके बारे में हमें एक्चुअली पता होना चाहिए। सबसे इम्पोर्टेंट जो इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशन में यहाँ पर बताया गया कि जैसे ही भारत जो है वैक्सीन डेवलप करेगा तो बांग्लादेश टॉप प्रायोरिटी में होगा, यानी बांग्लादेश को हम भेजेंगे, ये हमारी सॉफ्ट डिप्लोमेसी का पार्ट होता है, राइट। लेकिन हमारे अगर बांग्लादेश के साथ कुछ कंसर्न्स की बात करें कि भारत और बांग्लादेश में मेजर कंसर्न्स क्या है, पहला जो कंसर्न है वो वाटर को लेकर है। गंगा वाटर या तीस्ता रिवर के बारे में अभी भी हमने एग्रीमेंट प्रॉपरली नहीं हुआ है। सेकंड इंपॉर्टेंट है बॉर्डर पर क्राइसिस मामले में कई बार हमारे ऊपर एलिगेशन लगाता है कि हमारी जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेज है वो इलीगल एंट्री या जो भी उन पे एलिगेशन लगाती है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज के ऊपर। थर्ड इंपॉर्टेंट है वहाँ के जो रोहिंग्याज मुस्लिम्स हैं, ठीक है, उसके ऊपर इश्यूज़ है कि वो इंडिया में इलीगली एंट्री करते हैं। फोर्थ इंपॉर्टेंट इशू है कि बांग्लादेश का जो है वो चाइना के साथ झुकाव जो है हमें देखने को मिलता है, या एक तरीके से उनका इश्यूज या उनमें इन्वेस्टमेंट का जो चीज़ें हैं वो हमारे लिए स्ट्रेटजिकली चैलेंजेबल है, राइट। तो रिसेंटली भारत जो है यूएन यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का नॉन परमानेंट मेंबर बना है। तो बांग्लादेश ये चाहता है कि भारत म्यांमार या जो रोहिंग्या रिफ्यूजीज़ का इशू है वो वहाँ पर उठाए, और इसके बारे में जो वहाँ पर बात की गई कि इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो चाइना के साथ उनका इन्वेस्टमेंट है, वन बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है चाइना, तो ये एक बहुत बड़ा इश्यूज़ है हमारे लिए स्ट्रेटजिकली, क्योंकि अगर हमारी पड़ोसी कंट्री में जिस कंट्री के साथ हमारे रिलेशन अच्छे नहीं वो कंट्री इन्वेस्ट करेगी तो स्ट्रेटजिकली चैलेंज होता है इस तरह के प्रोजेक्ट्स को होना। तो लेट्स सी चीज़ें क्या होगी, यानी बांग्लादेश पर चाइनीज़ इन्फ्लुएंस जो है वो कंटिन्यू राइज हो रहा है, ये कंसर्न है। आप लोगों नीचे कमेंट करना कि तीस्ता जो रिवर है, तीस्ता रिवर किस नदी की या किस रिवर की मेजर ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। सेकेंड इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आईएमएफ का के जो इंडिया हेड है उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई है कि इंडिया के अंदर कैपेसिटी है कि वो सेवन परसेंट तक ग्रोथ रेट हासिल कर सकता है। पेंडेमिक है, कोविड नाइन्टीन है, सब चीज़ें हैं, लेकिन अगर देश में फिस्कल कंसल्टेशंस की यानी राजकोषीय समा समावेशंस की एक पॉलिसी को प्रॉपरली फॉलो किया जाता है, तब I am तब जो है इंडिया या हमारी कंट्री मोर देन सेवन परसेंट की ग्रोथ रेट हासिल कर सकती है। हमारे अंदर वो सारी कैपेसिटी हमें देखने को मिल रही। दुनिया के अंदर पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन की वजह से लॉकडाउन हुआ और उसका सबसे नेगेटिव असर हुआ इकोनॉमी पर। वर्ल्ड वाइड हमें ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है और अब पूरी कंट्री, दुनिया की जितनी भी कंट्री है, भारत भी यही चाह रहा है कि इसका जो डैमेज हुआ इकोनॉमी को, उसके इम्पैक्ट को कैसे मिटिगेट किया जा सके, कैसे कम हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में उन्होंने कई सारे क्वेश्चंस पर अपना ओपिनियन दिया कि कैसे हम लोग इंक्रीज़ कर सकते हैं, कैसे हम चीज़ों को इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, राइट। इनके लिए हमें एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट हमारे लिए है जो हमें पता होना चाहिए, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। ये रिपोर्ट बेसिकली फोरकास्ट करती है कि क्या इकोनॉमी ग्रोथ करेगी या क्या इंडियन इकोनॉमी का परसेप्शन रह सकता है 2021, 22, 23 आगे जो भी। तो ये रिपोर्ट ज़रूर आप नोट कर लीजिएगा। UPSC का one of the favourite topic है रिपोर्ट, इंडेक्स, इन पे क्वेश्चन वो कंटिन्यू पूछता है। तो ये आईएमएफ द्वारा यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड द्वारा रिलीज़ की जाती है। अगर आप पिछले पाँच से सात साल के पेपर्स देखेंगे तो उसने हर साल एक या दो रिपोर्ट्स पर क्वेश्चन पूछे हैं। तो प्लीज़ इन रिपोर्ट्स को बिल्कुल भी स्किप न करें। इनका डेटा जो हो सकता है उस पर कम क्वेश्चन पूछे, लेकिन इसमें क्वेश्चन की पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। ठीक है, तो उन्होंने अलग अलग कंसेप्ट बताए कि क्या क्या इसमें जो है हम काम कर सकते हैं, या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसमें जो चीज़ें कर रही है, या स्ट्रक्चरल या फाइनेंशियल रिफॉर्म जो होते हैं वो कर रही है, लाइक जीएसटी हो गया, इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के बारे में डिस्कशन किया गया, वर्ल्ड bank की जो ease of doing business report है उसके अंदर इम्प्रूवमेंट करने के बारे में बात हो, या एफडीआई रिलेटेड इश्यूज़ को रिसोल्व करने के बारे में बात हो। आप लोगों से एक और क्वेश्चन है कि जो वर्ल्ड bank ये रिपोर्ट रिलीज करता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, ठीक है, इसमें कितने टोटल इंडिकेटर्स हैं, टोटल इंडिकेटर्स कितने हैं वो आप लोगों को नाम लिखना है, क्योंकि UPSC ने 2019 या 2018 में ये सवाल पूछा था कि इनमें से कौन सा इंडिकेटर उसके अंदर इंक्लूड नहीं है। तो वो आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि टोटल नंबर ऑफ इंडिकेटर्स कितने हैं वर्ल्ड bank की ease of doing business report के अंदर, और भारत की इस टाइम रैंक क्या है, यानी जो अभी तक रिपोर्ट अवेलेबल है, इन फ्यूचर जो होगी वो चेंज हो सकता है, अभी रैंक क्या है वो आप नीचे कमेंट करेंगे। अब वर्ल्ड सेक्शन में एक दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो हमें कवर करनी है। फॉर एग्जांपल माली एक कंट्री है, अफ्रीकन कंट्री, उसके अंदर बेसिकली हुआ क्या है कि वहाँ के प्रेसिडेंट ने रिजाइन कर दिया है क्योंकि मिलिट्री रोल जो है एस्टेब्लिशमेंट करने की कोशिश की गई या फिर रिबेल हुआ मिलिट्री की तरफ से। इसमें कई सारी चीज़ें हैं। पहले तो हमें ज्योग्राफिकली पता होना चाहिए माली की लोकेशंस क्या है। अगर आप मैप देखेंगे, ये दुनिया का मैप है और दुनिया में अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो वेस्टर्न अफ्रीकन जो नेशंस हैं, ये सहारा रीजन है पूरा का पूरा, ठीक है। इसके अंदर माली ये कंट्री आपको देखने को मिलेगी यहाँ पे। इसके राइट हैंड साइड नाइजर है, अल्जीरिया है, मॉरिटेनिया है, राइट। इसके अलावा सेनेगल है, ग्वेना है, बुर्किना फासो है और आइवरी कोस्ट या कोटे डी आइवरी जिसको बोलते हैं, ये सारी कंट्रीज इसके आसपास है। तो मैपिंग पे बहुत काम करिएगा जब आप एग्ज़ाम में दें। और ये जो सहारा रीजन्स है तो क्वेश्चंस कई सारे आपसे पूछे जा सकते हैं कि पर्टिकुलर लोकेशंस कहाँ है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर एक माउंटेन है जिसको एटलस माउंटेन भी बोलते हैं, ये भी UPSC ने पूछा था क्वेश्चन। तो इसमें कई सारे क्वेश्चंस के लिए हमें प्रिपेयर रहना पड़ेगा, ठीक है। तो ये ज्योग्राफिकल लोकेशन है, तो एक चेंज किया गया वहाँ पर पॉलिटिकली या फिर जो है पावर को लेकर टसल है गवर्नमेंट और मिलिट्री के बीच में। और अफ्रीकन कंट्रीज की सबसे बड़ी इशूज़ यही है कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, या फिर प्रेसिडेंट या मिलिट्री के बीच में क्लैशेज है, या एथनिक ग्रुप्स या जो कम्युनिटीज़ है उनके बीच में जो है वो इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं, राइट। सेकंड इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यूएई यानी यूनाइटेड अरब अमीरात जो है वो दुनिया की या अरब नेशन की पहली कंट्री बन गई है जो न्यूक्लियर प्लांट को एस्टेब्लिशमेंट करने वाली है, ग्रिड से कनेक्ट करने वाली है। यूएई बहुत वजह से इस बार न्यूज़ में है। इसराइल और यूएई की डील होती है अब्राहम अकॉर्ड के नाम से। सेकंड, उन्होंने मार्स मिशन अपना भेजा था रिसेंटली। और थर्ड इंपॉर्टेंट, इनकी ये अरब न्यूक्लियर अब अरब न्यूक्लियर प्लांट के अंदर फर्स्ट अरब कंट्री ये बनने जा रही है जो पावर प्लांट पावर ग्रिड में न्यूक्लियर प्लांट को इंस्टॉल करेगी। इसका नाम बरक्का न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो रखा गया है। तो कई सारी चीज़ें हैं, ये पूरा का पूरा वेस्टर्न एशियन कंट्रीज जो हम देखेंगे, ये पूरा का पूरा रीजन जो है वो कंटिन्यू न्यूज़ में है, हाईलाइटेड है। तो कई सारे रीजन्स हो सकते हैं, यूएई है, सऊदी अरेबिया, ये पूरा का पूरा रीजन्स है। तो रेड सी न्यूज़ में हो सकता है, कई तरीके से क्वेश्चन हो आपसे पूछे जा सकते हैं। गल्फ ऑफ अदन हो सकता है, गल्फ ऑफ ओमान हो सकता है, कुछ भी क्वेश्चन आपसे लेफ्ट राइट दाएं बाएं कुछ भी करके पूछा जा सकता है। तो make sure you are ready for that question, right. इसके बाद देखिए बिजनेस सेक्शन में एज कोई ऐसी पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है, लेकिन वर्ल्ड bank जो है वो उसके बारे में फोरकास्ट करेगी कि भारत की इकोनॉमी कैसे ग्रोथ करेगी, कैसे हम काम कर सकते हैं। तो जीडीपी का प्रोजेक्शन इन्होंने बोला है कि कई चीज़ों पर डिपेंड करता है कि एक तो जो क्रिटिकल रिफॉर्म हमें करने हैं लाइक हेल्थ सेक्टर के अंदर, लेबर सेक्टर के अंदर, लैंड, स्किल्स एंड फाइनेंस के अंदर, इसके अलावा stronger from the COVID nineteen crisis की वजह से जो चीज़ें हो रही है। वर्ल्ड bank ने मई के अंदर प्रोजेक्ट किया था कि इंडियन इकोनॉमी जो है वो 2020-21 में 3.2 परसेंट हो सकती है और इसके बाद नेक्स्ट ईयर जो है वो थोड़ी थोड़ी रिबाउंड करेगी, थोड़ी थोड़ी इंक्रीज करेगी। कई सारे चैलेंज हमारे सामने हैं, ग्लोबल पर्सपेक्टिव में भी हमें चैलेंज फेस करने पड़ रहे हैं, क्योंकि ग्रोथ अगर दुनिया में ग्रोथ रेट डाउन हो जाएगी, ट्रेड नहीं होगा, तो उसका भारत पर भी नेगेटिव असर जो वो देखने को मिलेगा। और इसने ये बताया था कि फिस्कल डेफिसिट जो है इंडिया का वो 6.6 परसेंट तक राइज कर सकता है और जो पिछले साल साढ़े पाँच परसेंट था ये इंक्रीज हो सकता है।
सॉरी नेक्स्ट ईयर जो इंक्रीज हो सकता है, मतलब 2021 में साढ़े छः परसेंट तक हो सकता है और उसके बाद साढ़े पाँच परसेंट तक ये आ, कम हो सकता है, एक परसेंट के आसपास। तो फिस्कल डेफिसिट का मतलब क्या, तो जो गवर्नमेंट को टैक्स के थ्रू, नॉन टैक्स के थ्रू या लोन हमने जो दे रखा वो वापस हमारे पास पैसा आ जाए, उन सब का जो वैल्यू होगी गवर्नमेंट के खाते में जाएगी, वो आ, आता है पूरा का पूरा फिस्कल हो जाएगा, हमारा राजकोष हो जाएगा। लेकिन अगर हम मान लो सौ रुपये कमाते हैं और खर्च कर रहे हैं डेढ़ सौ रुपये, तो पचास रुपये क्या हुआ, डेफिसिट हुआ। तो ये कंप्लीटली क्या हुआ, ये डेफिसिट हम कर्ज लेके उसको कवर कर रहे हैं, तो ये डेफिसिट हमारा होता है। हालांकि इतना नहीं होता, पचास परसेंट डेफिसिट हो गया तो हमारी इकोनॉमी कोलैप्स कर जाएगी। तो हमें कई चीज़ें चाहिए, एक तो कंजप्शन इंक्रीज़ करनी है, इन्वेस्टमेंट बढ़ाना है और अल्टीमेटली जो है फाइनेंशियल सेक्टर और फाइनेंशियल मार्केट जो है उसको डी स्ट्रेस होने से बचाने की, वो स्ट्रेस में न रहे, राइट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अब हम एडिटोरियल वाले सेक्शन को थोड़ा कवर करेंगे। देखिए यहाँ पर तीन चार ऐसी न्यू आर्टिकल्स हैं जो हमें कवर करने हैं और कुछ ऐसे एडिटोरियल होते हैं जो कंटिन्यू न्यूज़ में हैं। एक एक टॉपिक पर पचास बार एडिटोरियल आएगा, नहीं पढ़ेंगे। कंटेम्प्ट कंसेप्ट है जो कंटेंट वो क्लियर होना चाहिए आपका। सबसे पहले बात की गई है नीड फॉर ट्रांसपेरेंसी के बारे में बात करी गई। रिसेंटली जो है सुप्रीम कोर्ट ने पीएम केयर्स फंड के बारे में एक अपनी जजमेंट दी थी कि इसके बारे में जो एक तो नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फंड में इसमें चेंज नहीं किया जा सकता क्योंकि ये पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है। दूसरा कैग यानी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो आर्टिकल 148 से लेकर 151 तक के बारे में उसमें डिटेल दी गई है, उसके थ्रू इसको ऑडिट नहीं किया जा सकता, उसके थ्रू इसकी इंक्वायरी नहीं की जा सकती, राइट। अब इससे हुआ क्या है कि इस पर क्वेश्चन लगाया जा रहा है कि क्या प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी है इस फंड को लेकर, उसके बारे में जो है एनालिसिस किया गया है। क्या लोगों को इसके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं होनी चाहिए, होनी चाहिए, उसके बारे में ओवरऑल चीज़ें बताई गई। अब इसके बारे में क्यों ये चीज़ें हो रही है कि बहुत सारे लोगों ने आरटीआई लगाई कि इस फंड के बारे में गवर्नमेंट रिव्यू जो है वो रिलीज़ करे कि आपने पैसा आपके पास कितना आया है, आपने पैसा ये कहाँ यूज़ किया है, उसके बारे में आ, हमें डेफिनेशन हमें पता होना चाहिए। क्या इन सारे क्वेश्चन का गवर्नमेंट ने कोई आंसर नहीं दिया। ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी जो है वो कहाँ है। अब क्वेश्चन ये है, इसमें सबसे बड़ा जो सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया है कि ये पैसा जो है गवर्नमेंट के अकाउंट से नहीं हो रहा, तो उस पर गवर्नमेंट कंपलसरी नहीं है कि उसके बारे में इंफॉर्मेशन देंगी। ये ये जो है पब्लिकली डोनेटेड फंड है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देना बाध्य नहीं है। आरटीआई के थ्रू, आरटीआई में जो जवाब है वो उन्होंने मना कर दिया इसका देने के बाद। लेकिन कई सारे कंसर्न और भी है इसमें। रीजन इज़ दैट कि इसमें एक तो प्राइम मिनिस्टर साहब खुद चेयर करते हैं इसको, एक एक्स ऑफियो चेयरमैन है, थ्री कैबिनेट मिनिस्टर इसके अंदर इंक्लूड है और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर भी इसके अंदर इंक्लूड्स हैं। बहुत सारे लोगों ने इसके अंदर पैसा दिया, चाहे पब्लिक पब्लिक हो, प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉयज़ हो, राइट। उन्होंने अपने एक दिन की सैलरी डोनेट की या एक दिन की सैलरी ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो गई और इस अकाउंट में चली गई है, राइट।
इसके बाद कॉरपोरेट हाउसेज जो होती हैं उसका जो सी एस आर है, कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये बेसिकली एक एक्ट के थ्रू ये आ, किया गया था कि अगर मान लो कोई कंपनी पर्टिकुलर अमाउंट से ज़्यादा पैसा कमा रही है तो उसका दो परसेंट हिस्सा जो है वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी में उनका खर्च होना चाहिए। For example like toilets construct करने हैं, स्कूल बनाने हैं, इस तरह की जो सोशल वर्किंग हो सकते हैं उसके अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए था। तो ये उससे भी कहीं ना कहीं मैच कर रहा है, क्रॉस चीज़ें हो रही है। इसके अलावा टैक्स एग्जेम्पशन दिया गया है इसमें, राइट। तो अलग अलग चीज़ें हैं। गवर्नमेंट ने सिर्फ इतना बताया था मई के अंदर कि इकतीस सौ करोड़, three thirty one hundred crore रुपए इसमें इन्वेस्ट किए जाएंगे वेंटिलेटर्स को खरीदने के लिए, माइग्रेंट वर्कर के वेलफेयर के लिए और वैक्सीन डेवलपमेंट के बारे में। इसके अलावा स्टेट्स को प्रॉपरली कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। भारत के अंदर अट्ठाईस लाख से ऊपर केसेज हो चुके हैं हो चुके हैं, चौवन हज़ार से फिफ्टी फोर थाउजेंड से ऊपर डेथ हो चुकी है। तो अलग अलग नंबर्स हैं। इन सब के बावजूद हमें इन्फॉर्मेशंस नहीं है कि कैसे ये फंड यूज़ किया जा रहा है, क्या इसके अंदर डेटा है। तो ये उसके बारे में एडिटोरियल जो है डिस्कस करता है। दूसरा, क्या इसको नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड के बारे में आ, से रिलेटेड उसमें ट्रांसफ़र हो सकता है, तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, ये एक अलग फंड है, वो अलग फंड है, अगर आप चाहें तो उसमें भी पैसा दे सकते हैं, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, ठीक है। सेकंड, डेटा पावर को लेकर एक एडिटोरियल है, थोड़ा सा पॉलिटिकल टच दिया गया तो हम पॉलिटिकल टच को हटा के सिंपल चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। रिसेंटली वॉल स्ट्रीट जर्नल ने एक रिपोर्ट उसमें पब्लिश करी कि फेसबुक जो है सोशल नेटवर्किंग साइट, उसने वो गवर्नमेंट का या पॉलिटिशियंस की जो इन्फ्लुएंस है वो इम्पैक्ट हो रही है, यानी गवर्नमेंट का और पॉलिटिशियंस का और सोशल मीडिया में इन्फ्लुएंस है उसमें जो वो साफ दिखाई देता है। इसमें इसकी रीजंस क्या है कि बहुत सारे कंट्रोवर्शियल पोस्ट पब्लिश की गई, उनको हटाया नहीं गया और वहाँ के जो हेड, ये रिपोर्ट है सही है गलत है इसके बारे में कुछ भी कहना मुश्किल है। उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट में या हमारी जो बिज़नेस है, हमारी इन्वेस्टमेंट है, उस पर नेगेटिव असर पड़ेगा इन सारी चीज़ों को हटाने के लिए। तो यहाँ पर सवाल ये है कि कोई भी पॉलिटिशियंस हो, अगर वो देश की इंटीग्रिटी और सोवरेनिटी को डैमेज करने की कोशिश करता है, किसी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ का हो, तो उस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जाने चाहिए और पोस्ट को रिमूवल को लेकर एक क्लियर स्ट्रेटजी होनी चाहिए, फ्रीडम दी जानी चाहिए इन एजेंसीज़ को, जितनी भी सोशल मीडिया हाउसेज है, क्योंकि सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करती है, क्योंकि हर एक व्यक्ति, चाहे फेसबुक है, ट्विटर है, व्हाट्सएप है, हर घर में यूज़ होने वाली ये चीज़ें बन गई है। तो उनके ऊपर प्रॉपर मॉनिटरिंग, प्रॉपर सर्विलेंस होनी चाहिए कंपनी के द्वारा कि ये चीज़ें इसमें अवॉइड होनी चाहिए। कंसर्न ये है ना कि इस तरह की पोस्ट को उसके बाद भी रिमूव नहीं किया जाता जब आपको पता है कि ये आपकी टर्म्स एंड कंडीशंस को, आपके रूल्स एंड रेगुलेशंस को वोलेट करते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, लास्ट एडिटोरियल है ये, रशिया और चाइना के रिलेशनशिप में क्या इंपॉर्टेंट रोल है और इसके बाद इंडिया की फॉरेन पॉलिसी को कैसे इम्पैक्ट कर सकता है उसके बारे में हम समझेंगे। 2019 में रशिया के सॉरी चाइना के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग साहब रशिया गए और उन्होंने कहा कि रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन जो है मेरे बेस्ट फ्रेंड है, कलीग्स हैं। ये सारी चीज़ें क्यों हो रही है, उसके पीछे कई रीजन्स है। पहला जो है, दोनों कंट्रियाँ रशिया और चाइना, एक तो कम्युनिस्ट कंट्री है, एक आइडियोलॉजिकली थोड़ा सिमिलरिटीज़ है। दूसरा, दोनों कंट्रीज़ पर, दोनों कंट्री के यूएस के साथ रिलेशनशिप अच्छे नहीं है, तो एक आ, अलग अलायंस बनता है। मैं तो दुश्मन का अगर दोनों कंट्री का सेम दुश्मन हो, एनिमी हो, ओपोनेंट हो, तो वो एक ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म करते हैं। थर्ड जो है, कई सारे ग्रुप्स में दोनों पार्टनर लाइक सॉरी ब्रिक्स है, इसके अलावा जो एस सी ओ है, Shanghai cooperation organisation, multiple organisation में दोनों कंट्रियाँ पार्टिसिपेट करती है। दोनों न्यूक्लियर स्टेट है, ठीक है। इन सब के अलावा कई सारी चीज़ें हुई है। दो इंपॉर्टेंट चीज़ें अगर हम देखेंगे, पूरी रिवाइवल जो हो रहा है, इकोनॉमिक रिवाइवल जो हो रहा है, उसके अंदर चाइना एक बड़ी ग्लोबल पावर बन के उभरा है। और चाइना किसी भी कंट्री को इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चाहिए एनर्जी सेक्टर, और रशिया के अंदर गैस, ऑयल इनकी सप्लाई करने की कैपेसिटी है चाइना को। दूसरा, रशिया को रिक्वायरमेंट है क्योंकि उसकी इकोनॉमी बिल्कुल डैमेज होती जा रही है। रीजन इज़ दैट कि वेस्टर्न कंट्रियों ने उस पर सैंक्शन लगा दिया है और भारत जैसी कंट्री जो उसके साथ ट्रेड करती है डिफेंस, उसमें भी इश्यूज है, क्योंकि यूएसए जैसी कंट्री ने बोला है कि अगर इंडिया या कोई भी कंट्री ईरान, रशिया और नॉर्थ कोरिया से ट्रेड करती है तो उस पर काटसा एक्ट के तहत सैंक्शन लगाए जा सकते हैं, प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं इकोनॉमिक, ठीक है। तो वो एक अलग चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। तो अब दोनों कंट्रीज़ के डायनेमिक्स सेम हो रहे हैं, हालांकि दोनों कंट्रीज़ के बीच में कई सारे इश्यूज़ भी हैं, लाइक बॉर्डर रिलेटेड इश्यूज़ हैं, या जिसमें हम देख रहे हैं कि रशिया भी इस चीज़ को जानता है कि चाइना की प्रेजेंस अगर एक हद से ज़्यादा इंक्रीज़ हुई तो उसके लिए थ्रीट हो सकता है, स्ट्रेटेजिकली चैलेंज हो सकता है। तो रिसेंट टाइम में चाइना और रशिया का जो ट्रेड है वो लगभग डबल हो गया और 108 बिलियन डॉलर के आसपास ये ट्रेड हो गया। फिलहाल जो है ये रशिया के फेवर में है कहीं ना कहीं, लेकिन कंटिन्यू जो एंगेजमेंट हो रहा है तो उससे काफ़ी चीज़ें चेंज हो सकती है। डिफेंस इक्विपमेंट चाइना यहाँ से खरीद रहा है, like S four hundred missile system है, या फिर जो आ, दूसरे डिफेंस के लिए रिक्वायरमेंट चाहिए। अगर ये दोनों कंट्रियों का एक ग्रुप बनता है, अगर ऑर्गेनाइजेशन प्रॉपरली इनके रिलेशन स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा रीजन है अगर आप देखेंगे, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा रीजन है रशिया और चाइना का, तो ये इम्पेक्ट कर सकते हैं पूरी दुनिया को, ठीक है। इसके अलावा यूएस जो कंटिन्यू चाइना के खिलाफ इस तरह के एक्शंस या इस तरह की चीज़ें कंटिन्यू कर रहा है, उसके लिए भी ये चैलेंज हो सकता है, स्ट्रेटेजिकली चैलेंज इसको बोल सकते हैं, राइट। तो दोनों के रिलेशंस के बारे में ये कंटिन्यू न्यूज़ में है। और अगर हम बात करें चाइना को इसका एडवांटेज है क्योंकि चाइना को ऑयल एंड गैसेज चाहिए उसके लिए, और चाइना जो है वो डिपेंडेंसी नहीं चाहता, रशिया चाहता है कि वो डिपेंडेंट रहे एनर्जी सेक्टर के लिए चाइना उसके ऊपर, लेकिन चाइना ये चाहता है कि खुद एंगेजमेंट हो। हालांकि इस तरह की चीज़ें जो है इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस और सॉवरेनिटी आप लूज़ कर सकते हैं। कई बार कंडीशंस ऐसी है रशिया की कि कुछ टर्म्स एंड कंडीशन उसको चाइना की माननी पड़ेगी क्योंकि उसके पास इतने अलाइज नहीं है, इकोनॉमिक अलाइज जिसको बोल सकते हैं, राइट। इन सब के अलावा अगर हम देखें इंडिया एंड रशिया के रिलेशनशिप पर क्या इम्पैक्ट हो सकता है, तो भारत और रशिया के जो रिलेशनशिप रहे हैं वो कंटिन्यू जो है अच्छे रहे हैं, लेकिन रिसेंट टाइप में कई सारी चीज़ें हुई हैं, जैसे इंडिया और यूएस के रिलेशन स्ट्रॉन्ग हुए हैं, एक वजह। दूसरा रशिया के, पा, के पास जो है कई सारे सैंक्शन लगे हुए हैं, प्रतिबंध लगे हुए हैं, सैंक्शन लगे हुए हैं, ठीक है। तो उन वजह से उनका झुकाव जो है कई सारी कंट्रीज़ लाइक चाइना है, पाकिस्तान में भी इक्विपमेंट बेच, बेचने की बात हो रही है, तो उन सब चीज़ों की वजह से स्ट्रेटेजिकली चैलेंज हमें देखने को मिलता है। और अगर इंडिया एंड चाइना के बीच में इश्यूज़ होता है तो रशिया उसमें खुद को साइडलाइन करता हुआ नज़र आता है कि मैं इसमें इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा नहीं होऊंगा। और अगर मान लो, मैं पहले ही बोलता हूँ कि अगर मान लो इंडिया एंड चाइना वॉर की तरफ जाते हैं तो रशिया पहली कंडीशन में एक न्यूट्रल स्टेट हो सकता है, लेकिन अगर यूएसए भारत की तरफ से फाइट करता है, लड़ता है, तब रशिया जो है वो शायद हमारे अगेंस्ट फाइट कर सकता है एज कंपेयर, क्योंकि उनका यूएस के साथ कॉन्फ्लिक्ट है और दूसरा चाइना के साथ उनकी इंगेजमेंट कंटिन्यू राइज हो रही है। तो ये कुछ चीज़ें हैं आज के the Hindu newspaper में। इतना ही, उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगेगा। आप इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं जिसका link description as well as comment section में दिया गया। थैंक यू ऑल, जय हिंद।